I hope आप सभी अच्छा पैसा कमा रहे होंगे। पैसा कमाने के साथ एक बात हमेशा याद रखना, वीक में एक दिन आप अपने और अपनी फैमिली के लिए जरूर रखें। चलिए बढ़ते हैं आज के कंपनी शेयर की तरफ। लेकिन अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करना ना भूलें। Welspun India limited textile sector वाली ये company 2.7 billion US dollar Welspun group का एक पार्ट है, जो कि वर्ल्ड में लार्जेस्ट होम टेक्सटाइल मैन्युफैक्चरर्स हैं। डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क की बात करें तो फिर मोर देन 50 कंट्रीज में इनका बिजनेस फैला हुआ है। करीब 84 परसेंट तक का रेवेन्यू यूएस और यूरोपियन रीजन से आता है और ये सारा रेवेन्यू कंपनी एक्सपोर्ट के थ्रू जनरेट करती है। 13,400 करोड़ की मार्केट कैप वाली कंपनी का करंट मार्केट प्राइस 133, जबकि 52 वीक रेंज में शेयर हाई 145 और लो 39 रहा। 2019 में कंपनी को 210 करोड़ का प्रॉफिट हुआ था। 20 में ये प्रॉफिट बढ़कर 500 करोड़ का हो गया। वहीं 21 में 540 करोड़ का प्रॉफिट देखने को मिला। ये मेरा अपना पॉइंट ऑफ व्यू है। कंपनी के ग्रोथ और एक्सपेंड होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं। याद रखना, एक्सपेंशन की उम्मीद भी उसी कंपनी से की जा सकती है जो प्रॉफिट लगातार कमाए, वरना सिर्फ लोन लेकर लॉस कमाना और फिर लोन को रीपे करने तक के पैसे ना हो, शायद ही कोई कंपनी ग्रो कर पाए। बोरोइंग्स 3500 करोड़ से कम होकर 2800 करोड़ की रह गई। दूसरी ओर 533 करोड़ का फ्री कैश फ्लो भी अवेलेबल है। प्रॉफिट की कंसिस्टेंसी को देखकर साथ ही करंट सिनेरियो को समझकर इस कंपनी को लो डेट पर कंसिडर करेंगे। रिसेंट आए फाइनेंशियल ईयर 22 क्वार्टर वन रिजल्ट में कंपनी को 218 करोड़ का नेट प्रॉफिट हुआ, जहां पर सेल्स हमें लगातार बढ़ती हुई नजर आई। प्रोमोटर्स की होल्डिंग एक साल में 68.89% से बढ़कर 70% की होगी। देखो, एफपीआई और डीआईआई की होल्डिंग्स भी इंक्रीज हुई हैं। डिविडेंड पे आउट को लेकर शिकायत जरूर हो सकती है क्योंकि प्रॉफिट कंसिस्टेंट होने के बाद भी लो दिखाई देता है। स्टॉक फिलहाल अपनी बुक वैल्यू से 3.68 टाइम्स ट्रेड कर रहा है, जो कि कॉन्स के अंडर आता है। इस कंपनी में नेगेटिव पॉइंट्स काफ़ी कम जबकि पॉजिटिव पॉइंट्स की भरमार है। नियर फ्यूचर में रिटर्न की एक्सपेक्टेशंस ज़्यादा रहने वाली हैं। इस शेयर पर आप अपनी नज़र बारीकी से बनाए रखें और याद रखना, अच्छे स्टॉक्स को हमें लाइटली लेना नहीं चाहिए। जाने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें।